हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ नवंबर से लेकर टेंथ नवंबर तक की आपकी Tarot Readings हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों पे आप इतना फोकस नहीं करते हुए दिख रहे हैं, उनको इतनी अहमियत नहीं देते हुए दिख रहे हैं। आपके लिए रिलेशनशिप्स, कनेक्शन या फिर जो भी चीज़ आप वाकई में एंजॉय करते हैं, लव करते हैं, वो ज़्यादा अहम रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं ना तो मनी पैसा अपने आप आ जाता है। जब हम मनी पैसे के पीछे भागते हैं तो एक्चुअली में मनी पैसा आगे भागता है। एंड ये कार्ड कहीं नई बिगनिंग की भी किसी लेवल पे किसी तरीके से होने की, चाहने की बात करता है। तो कुछ के लिए हो सकता है कि फ्रेश तरीके से कोई काम आप करना चाह रहे हैं या फिर से मैं कहूँगी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से नई बिगनिंग हो रही है। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो छोटी-मोटी नई बिगनिंग ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, लेकिन इक्का दुक्का लोगों के लिए बड़ी भी रह सकती है। ऑल इन ऑल जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है आप उसको इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, एक हैप्पीनेस रहती हुई दिख रही है, एक जॉय रहती हुई दिख रही है। और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी तरीके की कोई सेलिब्रेशन हो रही है या फिर ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग हो रही है। कितनी बारी होता है ना, हमारी मीटिंग्स रेस्टोरेंट में होती हैं जहाँ पर हम काम भी कर रहे होते हैं, लेकिन साथ ही साथ एक ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग भी रहती है। तो फिर से कहूँगी किसी भी तरीके की या तो ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग हो रही है या फिर कोई अचीवमेंट है उसको आप सेलिब्रेट करना चाह रहे हैं। तो देखिए जो भी मेरे माइंड में आ रहा है मैं कह रही हूँ सबके लिए डिफ़र करेगा। फिर से कहूँगी कि ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से related in terms of happiness, joy, relationship, connections काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड नई बिगनिंग भी इस वीक रह सकती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है या तो आप ओवर एंथुजियास्टिक, ओवर एक्साइटेड किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं या फिर आपका एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट कम रह रहा है, या तो आप ओवर मोटिवेटेड हो रहे हैं या फिर you know आप डीमोटिवेटेड हो रहे हैं, या आप ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स अपने गोल मकसद के लिए ले रहे हैं या फिर एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं नहीं ले पा रहे हैं, या तो ओवर करेजियसली बोल्डली चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर बहुत करेजियसली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए ये वीक आपका अच्छा जा सकता है अगर आप इन्हीं एनर्जीज में एक बैलेंस रखें, because queen of wands is not a negative card, it's a neutral card. In fact जब ये अपराइट आता है तो बहुत ही पॉजिटिव कार्ड माना जाता है। और रिवर्स कार्ड का मतलब सिर्फ ये होता है कि एनर्जीज में बैलेंस नहीं है और आप अपनी तरफ से ये बैलेंस ला के you know इस वीक को बेहतर कर सकते हैं। एंड क्योंकि ये क्वीन का कार्ड है, कुछ के लिए हो सकता है कोई फीमेल है जो रीज़न है आपके इन्हीं फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज़ की, और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल जो बहुत एनर्जेटिक हैं, फुल ऑफ लाइफ हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन, बातचीत हो रही है और छोटे-मोटे इश्यूज, मसले भी रह रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस ग्रह का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड कहीं पास्ट की बात करता है, रिलेशनशिप्स की बात करता है और बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज की बात करता है। इसी के अराउंड एनर्जी इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रिवॉल्व करती हुई दिख रही है। क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, मसले रह सकते हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट के कोई कुलीग हैं, पास्ट के कोई इंसान हैं जिनको आप बहुत मिस कर रहे हैं, जिनको आप बहुत इस वीक याद कर रहे हैं, आप उनसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं और इसी से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, मसले हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है पास्ट का कोई इंसान आपसे कनेक्ट करना चाह रहा है और इससे रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, मसले हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ अपना बॉन्ड आप बेहतर करना चाह रहे हैं, लेकिन फिर से मैं कहूँगी छोटे-मोटे इश्यूज, मसले रह सकते हैं। अब देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा, बट फिर से मैं कहूँगी इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड चीज़ें इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं। कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें इतनी अहम नहीं रह रही हैं या फिर उन पे इतना फोकस नहीं है। कहीं फिर से मैं कहूँगी कनेक्शंस, रिलेशनशिप और ख़ासकर पास्ट का कोई कनेक्शन, पास्ट का कोई रिलेशनशिप आपके लिए ज़्यादा अहम रह रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट से आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है। अब देखिए फिर से ये जनरल रीडिंग है तो ये मूवमेंट, ये शिफ्ट सब Taurus के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे हो सकता है, कुछ के लिए मेंटल इमोशनल लेवल पे हो सकता है।
और देखिए अगर फिजिकल लेवल पे है तो हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, और अगर मेंटल इमोशनल लेवल पे है तो कोई बात अटकी हुई थी, आपके दिमाग में रुकी हुई थी, कहीं उसको आप let go कर रहे हैं। और कहीं ये कार्ड ये भी कहता है कि पीछे जो भी इश्यूज मसले आपको बॉदर कर रहे थे उनसे आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। पीछे किसी भी चीज़ में स्टक फील कर रहे थे तो कहीं उससे भी आप आगे निकलते हुए दिख रहे हैं, या मैं कहूँगी बढ़ते हुए दिख रहे हैं। Change of place, change of residence, change of you know attitude, किसी भी तरीके के चेंजेस भी इस वीक रह सकते हैं। फिर से जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Gemini आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है three of cups reverse. Three of cups का कार्ड Tarot में कहीं सेलिब्रेशन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, कहीं बहुत लोगों से कनेक्ट करने की, या फिर मैं कहूँगी ज़्यादा सोशलाइज करने की बात करता है, नेटवर्क बढ़ाने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि इस वीक ये कार्ड रिवर्स है तो ये सब चीज़ें तो रह रही हैं, लेकिन इन्हीं से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले भी रह सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, आप ज़्यादा you know लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं और नहीं कनेक्ट कर पा रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है आप काम पे उतना फोकस नहीं कर पा रहे हैं, फ़न मज़ा मस्ती ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। और देखिए जब भी ऐसा होता है ना तो हम उस फ़न मज़ा मस्ती को भी नहीं एंजॉय कर पाते हैं, क्योंकि मन ही मन गिल्ट होता है कि भाई हम अपने काम को पे नहीं फोकस कर रहे हैं। तो लिटरली इस तरीके की भी एनर्जीज रह सकती हैं। फ़िलहाल ये वीक अगेन कहूँगी कुछ खास काम नहीं होता हुआ दिख रहा है, या तो आप अपना you know network build करना चाह रहे हैं और उससे रिलेटेड इश्यूज हो रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी ज़्यादा लोगों से you know interact करना चाह रहे हैं, तो फिर से इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। Three of cups is not a negative card. In fact जब ये अपराइट आता है तो बहुत पॉजिटिव कार्ड माना जाता है, तो कुछ भी गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है। बट येस, काम पे उतना फोकस कंसंट्रेशन आप नहीं कर रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि आपके पर्सनल प्रोफेशनल फ्रंट में कोई इवेंट हो रहा है, कोई गेट टुगेदर हो रही है, कोई सेलिब्रेशन हो रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है गहरी सोच में आप रह रहे हैं। अब देखिए ये सोच सब Geminis के लिए डिफर करेगी। ये कार्ड कहता है कि जिस भी मकाम पे आप हैं उससे नेक्स्ट स्टेप्स क्या लें, या फिर मैं कहूँगी चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर कैसे लेकर जाएं, उसके बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। कुछ Geminis के लिए हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है और थोड़ा सा ये डिसीजन, ये चॉइस डिफिकल्ट रह रहा है। तो ऑल इन ऑल देखिए पर्सनल फ्रंट में कोई खास एक्टिविटी नहीं होती हुई दिख रही है, एक प्लानिंग, एक सोच ज़्यादा रहती हुई दिख रही है।
और कैसे you know आप चीज़ों को आगे बढ़ाएं या फिर क्या डायरेक्शन आप लें, क्या आपके फ्यूचर एक्शन इनिशिएटिव्स होने चाहिए, उस पर आप ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए भी सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड बहुत एक न्यूट्रल एनर्जीज की बात करता है, यानी कि कुछ भी बहुत ग्रेट नहीं हो रहा है लेकिन कुछ भी ख़राब नहीं हो रहा है। अगेन एक सोच, एक प्लानिंग किसी भी चीज़ को लेकर रह सकती है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है nine of cups reverse. Nine of cups का कार्ड Tarot में कहीं विश कम ट्रू होने की बात करता है। अब मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि सब कैंसेरियंस की विश इस वीक किसी भी चीज़ को लेकर पूरी होगी, बट येस जो भी आपकी विशेज़ हैं आप उस डायरेक्शन में सोचते हुए दिख रहे हैं। और इक्का दुक्का के लिए हो सकता है आपकी कोई विश भी पूरी हो रही है और कुछ के लिए हो सकता है आपको ये लग रहा है येस अब जो आप चाहते हैं ना उसको आप अचीव कर लेंगे, यानी कि वो अचीवेबल है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ कोई भी और रीज़न हो सकता है, एक हैप्पीनेस, एक जॉय आप महसूस कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ किसी भी रीज़न की वजह से एक मिसिंग फीलिंग भी रह, रहती हुई दिख रही है। अब देखिए यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ एनर्जीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बता रही हूँ। सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफ़र करेंगे और मेरे लिए पॉसिबल भी नहीं है कि मैं हर कैंसेरियन की स्पेसिफिक सिचुएशन बताऊं, but all in all professional front अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। अगेन ओवरऑल के लिए देखें हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन रहती हुई दिख रही है, लेकिन साथ ही साथ मिसिंग फीलिंग रह रही है। कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों पे या तो आप इतना फोकस नहीं कर रहे हैं या फिर वो आपकी हैप्पीनेस का सोर्स नहीं रहता हुआ दिख रहा है। जो एक you know काम को करके या अदरवाइज भी सेटिस्फेक्शन होती है उससे जो एक हैप्पीनेस मिलती है, या फिर जो रिलेशनशिप्स में बॉन्डिंग बेहतर होती है या फिर हमारे कनेक्शंस बड़े अच्छे होते हैं, हमें बड़ा एक कॉन्फिडेंस आता है, उससे जो एक खुशी मिलती है वो वाली खुशी रहती हुई दिख रही है। और ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी रह सकती है। होता है ना कभी-कभी हमारी मीटिंग्स रेस्टोरेंट में होती हैं या फिर हम काम के लिए ट्रैवल करते हैं तो वहाँ पर ईटिंग ड्रिंकिंग भी हो रही होती है और हम काम भी कर रहे होते हैं, तो कुछ कैंसेरियंस के लिए कुछ ऐसा भी रह सकता है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। टेन ऑफ पेंटिकल्स फैमिली की बात करता है, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने की बात करता है, स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करता है और कहीं फैमिली में ही कोई फंक्शन, कोई गेट टुगेदर भी होने की बात करता है। अब देखिए, ज़रूरी नहीं है कि सब कैंसेरियंस की फैमिली में कोई फंक्शन है, बट अगर आप फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं, फैमिली को प्रायोरिटाइज कर रहे हैं, फैमिली को ज़्यादा अटेंशन दे रहे हैं, तो वो भी कहीं टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज होती हैं। तो इस तरीके का कुछ आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकता है। आप पैसा खर्च कर रहे हैं या फिर पैसे से रिलेटेड एक स्टेबिलिटी आ रही है। एंड uh, कुछ के लिए अगेन मैं कहूँगी ये भी हो सकता है कि फैमिली में कोई गेट टुगेदर है या आप एक्सटेंडेड फैमिली से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, एक्सटेंडेड फैमिली से आप मिलना चाह रहे हैं। तो ऑल इन ऑल दोनों ही फ्रंट्स ठीक ठाक अच्छे रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि ये हफ्ता आप लोगों का अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में हो सकता है कि कुछ चीज़ें आपके हिसाब से ना चलें, छोटे मोटे इश्यूज मसले रहें और आप उन पे इतना ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि जो चीज़ें अच्छी हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, ना तो आप उनको देख पा रहे हैं और ना ही आप उनको रिकॉग्नाइज़ कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से अदरवाइज़ कोई और भी इशू हो सकता है, इमोशनली आप लो फील कर रहे हैं। तो जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, अपने माइंडसेट को शिफ्ट करें, यानी कि एक पॉजिटिविटी लेकर आएँ और जो चीज़ें अच्छी हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आप उन पे फोकस करें। एंड यकीन मानिए इतना ज़रा सा चेंज आपने अपनी एनर्जीज़ में करा, आप इस हफ्ते की इस हफ्ते की एनर्जीज़ को बदल लेंगे, आप इस हफ्ते को बेहतर कर पाएंगे। क्योंकि जब भी हम नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में होते हैं, हम इसी तरीके की और ज़्यादा एनर्जीज यूनिवर्स से अट्रैक्ट करना शुरू कर देते हैं और और ज़्यादा हम इसी एनर्जी में डीप चले जाते हैं। और जैसे ही एक शिफ्ट हम अपने माइंडसेट में, अपनी एनर्जीज में लेकर आते हैं, जो भी पॉजिटिव चीज़ें हैं, अच्छी चीज़ें हैं, उन पर फोकस करते हैं, हमारा फ्रेम ऑफ माइंड पॉजिटिव होता है और फिर ऐसी ही चीज़ें हम यूनिवर्स से अट्रैक्ट भी करने लगते हैं और हम अपने वीक को भी बेहतर करते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एम्प्रेस रिवर्स का कार्ड है। देखिए एम्प्रेस कहीं कंफर्ट, लग्जरी को रिप्रेजेंट करता है, एम्प्रेस कहीं लव, केयर, प्यार, मोहब्बत की बात करता है। क्योंकि आप लोगों के लिए ये कार्ड इस वीक रिवर्स है तो कहीं इन्हीं सब चीज़ों को आप डिज़ायर कर रहे हैं, लेकिन छोटे-मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं। स्पेसिफिकली देखें तो उतना कंफर्टेबल आप नहीं महसूस कर रहे हैं, किसी भी तरीके का डिस्कम्फर्ट रह सकता है और इसके लिए सब लियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे।
लेकिन कोई फीमेल हो सकती हैं आपकी लाइफ में या फिर मेल हो सकते हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज़ हैं, या तो उनकी वजह से, और अगर आप ही हैं एम्प्रेस वाली एनर्जीज़ में तो कहीं you know love, care, attention जितना आपको लगता है आप डिज़र्व करते हैं, चाहते हैं, उतना आपको नहीं मिल रही है आपके आसपास से। और हो सकता है कि इस वीक आपको ऐसा लगे कि भाई मुझे सेल्फ लव प्रैक्टिस करना है, मुझे ना अपने ऊपर फोकस करना है, मैंने बिल्कुल अपने आप को इग्नोर किया, मैंने बिल्कुल अपने आप को निगलेक्ट किया, तो इस तरीके की भी एनर्जीज रह सकती हैं। All in all Empress is a very very beautiful card और ये रिवर्स है, इसीलिए एम्प्रेस की एनर्जीज़ में छोटे मोटे इश्यूज मसले हैं, बट आप इन्हीं चीज़ों को चेक करके करेक्ट कर सकते हैं और एम्प्रेस के अपराइट you know energies जो बहुत ब्यूटीफुल होती हैं उनको इस वीक अवेल कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ एम्प्रेस की एनर्जीज़ को अवेल करने के लिए आपने कैसे आप खुद को कंफर्टेबल कर सकते हैं उस पर फोकस करना है, सेल्फ लव प्रैक्टिस करना है एंड जो भी आपके आसपास अच्छी चीज़ें हैं उनको दोनों ही फ्रंट्स में आपने एंजॉय करना है। ऐसा करेंगे तो पर्सनल प्रोफेशनल दोनों ही बढ़िया जाएंगे और अगर इस चीज़ पे नहीं ध्यान दिया तो फिर by the end of the week आपको ऐसा लग सकता है कि भाई आपके हिसाब से नहीं गया। एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है, इसके हिसाब से जो भी ग्रीन एंड ब्लू कलर्स हैं, यानी कि समुद्र के जो sea green sea blue colours होते हैं वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। और सबसे पहली चीज़ देखिए मनी का कार्ड है, रिवर्स है, तो पैसे को लेकर थोड़ा सा कॉशियस, थोड़ा सा कॉन्शियस रहें, यानी कि अगर आपको लगे कि फजूल खर्ची है उसको अवॉइड करें और अदरवाइज़ भी पैसे को थोड़ा सा संभाल के रखें। एंड दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि इस वीक हो सकता है कि आप ओवर एफर्ट कर रहे हैं, ओवर मेहनत कर रहे हैं और आपको वो रिजल्ट नहीं मिल रहा जो आपको ऐसा लगता है कि आप डिज़र्व करते हैं या फिर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए हर दिन एक समान नहीं होता है, हर हफ्ता एक जैसा नहीं होता है। कभी-कभी हम थोड़ा सा एफर्ट करते हैं हमें रिजल्ट मिल जाता है, कभी-कभी हम ज़्यादा एफर्ट करते हैं हमें रिजल्ट नहीं मिलता है। तो ये उनमें से एक हफ्ता है जिसमें हो सकता है कि आपको इंस्टेंट रिजल्ट ना मिले, इंस्टेंट आउटकम ना मिले, लेकिन आप अपना कर्म करते रहें। देखिए गीता में भी लिखा हुआ है कर्म करें फल की इच्छा ना करें, लेकिन कहीं you know balance तरीके से आप एफर्ट करें, क्योंकि हार्ड वर्क बड़ी अच्छी बात होती है, लेकिन ओवर हार्ड वर्क करने से हम सिर्फ ड्रेन्ड होते हैं, एग्जॉस्ट होते हैं और हम अपनी ट्रू पोटेंशियल को नहीं यूटिलाइज कर पाते हैं। तो देखिए फिर से कहूँगी हार्डवर्क करें, लेकिन ओवर ओवर हार्डवर्क कर रहे हो तो ज़रूर अपने आप को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि खाने में अगर एक चम्मच नमक डलना है और आप 20 चम्मच नमक डाल देंगे तो उससे खाना बेहतर नहीं बनेगा। यकीन मानिए प्रोपोर्शन होता है हर चीज़ का, अगर उससे आप जितना भी ज़्यादा you know करते रहेंगे उतना ही उस चीज़ को आप ख़राब करते हैं। इस चीज़ का ख्याल रखें। और ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है, पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, तो इस चीज़ को सुन के बिल्कुल भी परेशान ना हो कि इस वीक आपको आउटकम और रिजल्ट नहीं मिल रहा है। Eight of pentacles is not a negative card, तो कुछ भी ख़राब नहीं हो रहा है, but yes over hard work और इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रहेंगे और अगर आप बैलेंस ले आएंगे तो आप इस चीज़ को भी बेहतर कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए हर्मिट का कार्ड है। हर्मिट का कार्ड कहता है या तो एक अकेलापन आप चाह रहे हैं या फिर एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। आप कहीं एक्टिवली किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, आप चीज़ों से, लोगों से, सिचुएशन से थोड़ा सा विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कोई चीज़ आपकी खो गई, उसको आप ढूंढ रहे हैं, या अदरवाइज़ भी you know एक मिसिंग सी एनर्जीज रह रही हैं। किसी चीज़ को आप अदरवाइज़ भी हो सकता है ढूंढ रहे हो, जैसे कभी-कभी होता है ना हम किसी आइडिया को ढूंढ रहे होते हैं, कभी-कभी होता है मन की खुशी को ढूंढ रहे होते हैं, सुकून को ढूंढ रहे होते हैं। अगेन जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो एक मिसिंग फीलिंग रह सकती है, किसी चीज़ को ढूंढ रहे हैं लिटरली या अदरवाइज़। और फिर से मैं कहूँगी एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज़ में रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में खुद को नहीं इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं। इस वीक अगर कोई आपको इनविटेशन आता है पार्टी का, आप अवॉइड कर सकते हैं, किसी सेलिब्रेशन का इनविटेशन आता है आप अवॉइड कर सकते हैं, और अगर आप जाएंगे भी तो आप एक या तो स्पेस अपने लिए चाहेंगे या फिर उस सेलिब्रेशन में भी एक अकेलापन आप महसूस करेंगे। So again nothing bad, but yes बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट इस वीक नहीं रह रहा है, कहीं वो चीज़ पर्सनल फ्रंट में मिसिंग रहते हुए दिख रही है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वर्गोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्रास आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहती हुई दिख रही है। आप अपने गोल मकसद को लेकर उतने मोटिवेटेड नहीं रह रहे हैं और रीज़न सब लिब्रास के लिए डिफर करेगा, लेकिन इस कार्ड के हिसाब से देखें तो कोई मेजर रीज़न भी नहीं रह रहा है। इनफैक्ट आपके आसपास सब कुछ बहुत बढ़िया है, लेकिन कोई भी चीज़ आपको वो मोटिवेशन, वो एक you know happiness joy नहीं दे पा रही है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी आप बहुत ज़्यादा किसी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व भी नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट भी नहीं कर रहे हैं। कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि पीछे आपने कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस करी और कहीं बहुत ज़्यादा आप उसी के बारे में सोच रहे हैं, थोड़ा सा रिग्रेट आप करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, जब भी ये कार्ड आता है मैं दो चीज़ें कहती हूँ, जो बीत गया सो बीत गया, अब जो मर्ज़ी कर लें उसको आप नहीं बदल सकते हैं। और अगर अभी भी आप उसी चीज़ पे फोकस करते रहेंगे तो फ्यूचर में आने वाली अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को भी मिस करेंगे और फिर इसी विशियस सर्कल में आप घूमते रहेंगे, आप इसमें से बाहर खुद को नहीं निकाल पाएंगे। तो जो हो गया उसको let go करें। अब आगे जो अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल सकती हैं आप उसके लिए अलर्ट रहें, उसके लिए अवेयर रहें। और दूसरी चीज़, कुछ ना कुछ इस वीक आपने ज़रूर करना है जिससे कि मोटिवेशन, एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म बरकरार हो, क्योंकि देखिए ये चीज़ें बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं खुश रहने के लिए, अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए। तो कैसे इनको आप फिर से मैं कहूँगी बरकरार कर सकते हैं, उस पर आप ज़रूर फोकस करें। ऐसा करेंगे तो ये वीक आपका बहुत बढ़िया जाएगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आप किसी चीज़ को लेकर थोड़े से स्टबन, थोड़े से ज़िद्दी हो रहे हैं और कहीं आप किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, किसी भी तरीके का चांस नहीं लेना चाह रहे हैं, बहुत ही सेफ, बहुत ही सिक्योर होके आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं, which is good. हमें you know थोड़ा सा सेफ सिक्योर होके ही चीज़ों को करना चाहिए, लेकिन जब हम टू मच सेफ और सिक्योर होने पे फोकस करते हैं, हम कैलकुलेटेड रिस्क नहीं लेते हैं, तब फिर वो ग्रोथ, एक प्रोग्रेस भी हम अपनी लाइफ में नहीं ला पाते हैं। तो यहाँ पर देखिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स का मैसेज आपके लिए यही है, सेफ रहें, सिक्योर रहें, लेकिन कैलकुलेटेड रिस्क ज़रूर लें, क्योंकि अच्छी अपॉर्चुनिटी आ सकती है, लेकिन आप इतना ज़्यादा सोच रहे हैं कि इन the process आप उसको मिस कर सकते हैं, फिर बाद में आप रिग्रेट करेंगे। तो you know थोड़ा अवेयर रहें, अलर्ट रहें अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ के लिए। इनफैक्ट दोनों ही फ्रंट्स में आप लोगों के लिए मैसेज रहेगा। और थोड़े से पर्सनल फ्रंट में आप फ्लेक्सिबल भी हों, बहुत स्टबन, बहुत रिजिड, बहुत फिक्सेटेड किसी भी चीज़ को लेकर ना हो। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप स्टक महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है ना तो आप आगे बढ़ पा रहे हैं ना आप पीछे बढ़ पा रहे हैं। और इसके लिए देखिए सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड के हिसाब से देखें तो एक्शन इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत है, आप नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। डिसीजन चॉइसेस लेने की ज़रूरत है, आप नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। और इन द प्रोसेस आप बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। अब देखिए मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है ना, हमें लगता है हम हर्ट हो जाएंगे या फिर हम इस चीज़ को नहीं डील कर पाएंगे, हम उसको अवॉइड करते रहते हैं, अनदेखा अनसुना करते रहते हैं और हमें लगता है कि ऐसा करके हम चीज़ों को रिजॉल्व कर रहे हैं। लेकिन क्या हो रहा होता है ना, बैक एंड में चीज़ें एक्युमुलेट हो रही होती हैं और एक दिन आता है वो इतनी बड़ी हो जाती हैं कि हम चाह के भी उनको अवॉइड नहीं कर पाते हैं और उनको डील करना बड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि वो बहुत बड़ी हो चुकी होती हैं। जैसे इंग्लिश में एक कहावत है ना, a stitch in time saves nine, वैसे ही लाइफ में हल्का फुल्का भी कोई इशू मसला हो, हम उसी टाइम उसे सॉल्व कर दें, हम उसे बड़ा होने से रोक देते हैं और अपनी अपनी ज़िंदगी को भी आसान करते हैं। तो इस वीक आप किसी भी चीज़ को अवॉइड ना करें, इग्नोर ना करें, आप अपफ्रंट होकर चीज़ों को डील करें। जहाँ एक्शन लेने की ज़रूरत है वहाँ एक्शन लें, जहाँ डिसीजन चॉइस लेने की ज़रूरत है डिसीजन चॉइस लें। ऐसा करेंगे तो इस वीक हो सकता है कि आप इन्हीं एनर्जीज़ के आउटकम रिजल्ट नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन इसी एनर्जी की वजह से आगे चल के आप बहुत सारी चीज़ों को बहुत आसान करेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है छोटे मोटे चैलेंजेस इश्यूज इस वीक पर्सनल फ्रंट में रह रहे हैं, लेकिन आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली हर चीज़ को अपफ्रंट होके फेस कर रहे हैं, अपफ्रंट होके डील कर रहे हैं। और कहीं यही एनर्जी प्रोफेशनल फ्रंट में भी रिक्वायर्ड है, जो कि प्रोफेशनल फ्रंट के लिए मिसिंग है, लेकिन पर्सनल फ्रंट में बहुत अच्छी तरीके से रहती हुई दिख रही है। और इसीलिए जो भी छोटे मोटे इश्यूज़ हैं आप बहुत ही आसानी से उनको ओवरकम कर लेंगे। And by the end of the week आपको ऐसे लगेगा येस, you know, आपको सक्सेस मिला, आपको विक्ट्री मिली। जो भी इश्यूज मसले थे आपने बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली will power determination के साथ उनको डील किया। तो फिर से कहूँगी पर्सनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज मसले ज़रूर रह सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से आप चीज़ों को डील कर रहे हैं बहुत आसानी से आप उनको ओवरकम भी कर लेंगे और बहुत एक ग्रेट फीलिंग भी by the end of the week आपको रह सकती है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए, इनफैक्ट कहूँगी सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द मून। द मून का कार्ड फियर, इनसिक्योरिटीज़ की बात करता है, किसी लेवल पे किसी तरीके से कंफ्यूजन भी रहने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। देखिए, चंद्रमा रात को निकलता है और रात को हमें कुछ भी क्लियरली नहीं दिख रहा होता है। इनफैक्ट देखिए, अंधेरे को दूर करने का सिर्फ एक ही तरीका होता है, रोशनी। जब हम लाइट जलाते हैं, लैम्प जलाते हैं तो अंधेरा गायब होता है और हमें क्लैरिटी आती है और हम बेटर भी फील करते हैं। इसी तरीके से देखिए, लाइफ में जो भी कन्फ्यूजन है उसको दूर करने का एक ही तरीका होता है, नॉलेज। अगर हम कंफ्यूज हो रहे हैं, इसका मतलब हमें पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरी नॉलेज उस चीज़ की नहीं है। और जैसे ही हम नॉलेज गेन करते हैं, हम इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं, हमें क्लैरिटी आती है, हम बेटर फील करते हैं। तो इस वीक किसी भी चीज़ को लेकर कंफ्यूज हो रहे हैं तो घबराएं ना, क्योंकि अगर आप घबराने वाली एनर्जी में गए तो और ज़्यादा इसी तरीके की एनर्जीज यूनिवर्स से अट्रैक्ट करनी शुरू कर देंगे और फिर और परेशान होंगे। तो आपने सबसे पहली चीज़ खुद को सेंटर करना है। और कैसे आप इस कन्फ्यूजन को दूर कर सकते हैं, मैंने अभी आपको बताया, नॉलेज गेन करके, इंफॉर्मेशन हासिल करके, ये एक तरीका है। अगर आपके पास कोई और तरीका है तो आप वो अपनाएं, बट कैसे you know एक क्लैरिटी ला सकते हैं, आप उस पर फोकस करें। जैसे ही क्लैरिटी आएगी आपका फियर भी चला जाएगा, आपकी इनसिक्योरिटी भी चली जाएगी, आपकी कन्फ्यूजन भी चली जाएगी, आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे और आप you know कहीं बहुत एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आएंगे और यही पॉजिटिव एनर्जी भी फिर आप अपने आसपास से भी अट्रैक्ट करनी शुरू कर देंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपने ज़रूर रखना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। तो कहीं देखिए सडन चेंजेस रह सकते हैं, ये सडन चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे क्योंकि नाइट्स ट्रैवल की बात करते हैं, यानी कि ट्रैवल को रिप्रेजेंट करते हैं। तो कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर उससे रिलेटेड प्लानिंग हो रही है। और कुछ के लिए हो सकता है पीछे अगर किसी चीज़ में अटका हुआ महसूस कर रहे थे, सडनली इस वीक आप उस चीज़ से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं और कहीं बहुत स्पीड से चीज़ें या तो आगे बढ़ रही हैं या फिर आप बहुत स्पीड से अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करना चाह रहे हैं। इस वीक बहुत ज़बरदस्त फोकस आपका आपके गोल, अपने मक, आपके मकसद पे रह सकता है और उसी डायरेक्शन में बहुत क्लैरिटी के साथ पर्सनल फ्रंट में आप एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए प्रोफेशनल से पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज एकदम से कॉन्ट्ररी हैं, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त, फिर से मैं कहूँगी, एक क्लैरिटी रखते हुए तेज़ी से या तो आप आगे बढ़ रहे हैं या सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस आगे बढ़ रही हैं। तो देखिए नाइट ऑफ सोर्ड्स की हिसाब से आपके लिए गाइडेंस देखें तो मैं यही कहूँगी कि किसी भी चीज़ के लिए अगर आप अपने आप को इम्पल्सिव होता हुआ पाएँ, जल्दबाजी करते हुए पाएँ, तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, इमीडिएट एक्शन लें, स्पीड से आगे बढ़ें, लेकिन इम्पल्सिव इन द प्रोसेस आप ना हो या फिर बिना सोचे समझे एक्शन इनिशिएटिव्स ना लें। दूसरी चीज़ जो पर्सनल फ्रंट में ख्याल रखने की ज़रूरत है, अपने कम्युनिकेशन पे फोकस करें। हो सकता है आपका कम्युनिकेशन थोड़ा सा ब्लंट, थोड़ा सा टॉन्टिंग, थोड़ा सा सरकास्टिक हो रहा है। अगर अगेन ऐसा आप पाएँ तो इसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, अदरवाइज़ ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है पर्सनल फ्रंट। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर प्लैनेट का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था सजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हैंगमैन। जैसे कि आप इस कार्ड में देख पा रहे हैं जो फिगर है वो पेड़ से उल्टा लटके हुए हैं, लेकिन मैं आपको ये बिल्कुल भी नहीं कह रही कि आप किसी भी सिचुएशन में उल्टा लटकेंगे, बट येस मैं, मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जितना आप इस वीक जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है उसको डील करने का अपना you know तरीका बदलें, या ऐसा भी मैं कह सकती हूँ कि आप थोड़ा सा चीज़ों को देखने का नज़रिया बदलें, अपना परसेप्शन बदलें, चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो इन अ वे आप रिजिड रहे, आप फिक्सेटेड रहे, आप परेशान होंगे इस वीक, आप फ्लेक्सिबल रहे, आपने थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी नज़रिया बदला, अपना परसेप्शन बदला, चीज़ों को देखने का, चीज़ों को डील करने का, चीज़ें बड़ी आसान हो जाएंगी। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस, कुछ एडजस्टमेंट्स आपको करने पड़ सकते हैं। अब देखिए ज़िंदगी का दूसरा नाम ही कॉम्प्रोमाइज़ है, तो इनसे तो घबराना नहीं चाहिए। बट येस अगर आप you know willingly compromises कर लेते हैं, आप जैसे बोलते हैं ना कि अगेन रिजिड मेरे माइंड में आ रहा है, बट जैसे बोलते हैं ना कि रेजिस्टेंट ना हो कॉम्प्रोमाइज़ेस के लिए। कभी-कभी हम इतने अगेन रिजिड हो जाते हैं कि कुछ भी हो जाए मुझे ये करना ही नहीं है, एंड हम ऐसा करके और ज़्यादा अपनी प्रॉब्लम्स को डीपर लेवल पे बढ़ा रहे होते हैं। तो यहाँ पर फिर से मैं कहूँगी कि अगर आप छोटे-मोटे कॉम्प्रोमाइज़ेस, एडजस्टमेंट्स करने पड़ते हैं, उनको कर लें तो भी आप इस वीक को आसान करेंगे। बट इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप इतने ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ेस करें कि आप सेल्फ को इग्नोर करें, सेल्फ रिस्पेक्ट को आप भूल जाएं। तो एक you know thin line होती है, एक इन्हीं सब चीज़ों में बैलेंस मेंटेन करते हुए थोड़े से फिर से मैं कहूँगी एडजस्टमेंट कॉम्प्रोमाइज़ेस भी अगर आप करेंगे चीज़ों को बेहतर करेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड भी देखिए कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करता है, जैसे कि आप इस कार्ड में देख पा रहे हैं फिगर के आसपास तलवारें हैं और वो बंधी भी हुई हैं, आंखों पे भी पट्टी है। आंखों पे पट्टी बंधने का मतलब होता है कि देख ही नहीं पा रहे हैं, समझ में ही नहीं आ रहा है इस सिचुएशन में क्या करें, डायरेक्शनलेस फील कर रहे हैं। इक्का दुक्का के लिए ये भी हो सकता है कि आप बहुत हेल्पलेस होपलेस फील कर रहे हैं। अब देखिए <clears throat> क्या होता है ना, एक चीज़ कोई हमारे हिसाब से नहीं हुई और हम उसको लेकर परेशान होना शुरू कर देते हैं और फिर जो उसके बाद एक तूफान नेगेटिविटी का हमारे माइंड में आता है और जो हम एक फ्यूचर का वर्स्ट आउटकम अपने माइंड में विजुअलाइज करने लगते हैं, सोचने लगते हैं, एक्चुअली वो हमें परेशान करता है। जो एक चीज़ हमारे हिसाब से नहीं हुई ना, वो परेशानी का रीज़न या कारण नहीं होती है, लेकिन उसको लेकर जो हमारी सेल्फ टॉक होती है, जो you know एक नेगेटिव एनर्जी हमारे माइंड में आती है, जो हम फिर से मैं कहूँगी वर्स्ट आउटकम हम अपने माइंड में सोचने लग जाते हैं, वो हमें परेशान करता है। तो देखिए पूरे ही हफ्ते के लिए आपके लिए एक गाइडेंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी कि कुछ चीज़ें हो सकता है आपके हिसाब से ना हो, and most of the times जो हमारे हिसाब से नहीं हो रहा होता ना, वो डिवाइन के हिसाब से हो रहा होता है। बस हम उस टाइम पे देख नहीं पाते, हम बड़े परेशान हो जाते हैं। और उस टाइम पे अगर हम इस चीज़ का इत्मीनान रख पाएँ कि भाई हमारे हिसाब से नहीं हो रहा ना, डिवाइन के हिसाब से हो रहा है, इसमें कुछ बहुत अच्छा है, तो हम अपनी लाइफ को आसान करते हैं। लेकिन जब फिर से मैं कहूँगी हम वर्स्ट सिनेरियो सोचना शुरू कर देते हैं तो हम परेशान होते हैं। तो अपनी सेल्फ टॉक को आप पॉजिटिव रखें, अपने फ्रेम ऑफ माइंड को पॉजिटिव रखें। और एक चीज़ आपके हिसाब से नहीं हो रही, इसका मतलब ये नहीं है कि लाइफ बिल्कुल ख़राब हो गई, ख़त्म हो गई, अब तो कुछ होगा ही नहीं। प्लीज़ ऐसा नहीं होता लाइफ में। ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है और वीकली रीडिंग में बहुत छोटे-मोटे मसले होते हैं, बहुत छोटी-मोटी चीज़ें होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। नया हफ्ता नई एनर्जीज लाएगा, फिर देखेंगे ना क्या होता है। तो इस वीक बस आपने एक दो चीज़ों का ख्याल रखना है। सबसे पहली चीज़ सेल्फ टॉक पॉजिटिव रखें, फ्रेम ऑफ माइंड को पॉजिटिव रखें। और प्रोफेशनल में मैंने आपको बताया कि आप अपना नज़रिया चीज़ों को देखने का, डील करने का बदले। एंड पर्सनल फ्रेंड में जितना आप क्लैरिटी लाने की कोशिश करेंगे, जितना जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है उसी से रिलेटेड आप नॉलेज, इंफॉर्मेशन गेन करने की कोशिश करेंगे, तो चीज़ें आपके लिए आसान होंगी। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ इंडिगो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट हुआ, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ सोर्ड्स। अब ये कार्ड देख के ना सब लोग बड़ा डर जाते हैं, उनको लगता है पता नहीं क्या ख़राब होने वाला है, पता नहीं क्या मसला होने वाला है। और देखिए वीकली रीडिंग में ना खासकर ये कार्ड कुछ भी ऐसे ख़राब होने की बात नहीं करता है, ये कार्ड थोड़ा सा हर्ट होने की, किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा मायूस होने की बात करता है। अब मुझे एक इंसान बताएँ जो ज़िंदगी में कभी भी हर्ट ना हुआ हो, जो कभी भी मायूस ना हुआ हो। पॉसिबल ही नहीं है ना, क्योंकि ज़िंदगी का दूसरा नाम ही कभी खुशी कभी गम है। तो ये वीक मैं ये ज़रूर कह सकती हूँ कि हाँ, अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप कोई गोल अचीव कर लेंगे, आपको कोई रिवॉर्ड मिलेगा या इस तरह की कि कुछ भी you know अच्छी चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो आप हर्ट होंगे। नॉट because कि वो चीज़ नहीं मिली, बट because कि आपकी एक्सपेक्टेशंस उस चीज़ से बहुत ज़्यादा थी। और इसका मतलब ये भी नहीं है कि आपको वो चीज़ नहीं मिलेगी, हो सकता है नेक्स्ट वीक मिल जाए या नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक मिल जाए, बट येस इस वीक मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जिस तरीके से आपने चीज़ों को प्लान किया है, किसी भी चीज़ से, इंसान से, सिचुएशन से आपकी बड़ी एक्सपेक्टेशंस हैं, तो वो उस तरीके से पूरी नहीं होती हुई दिख रही हैं। और अगर आप अपनी एक्सपेक्टेशंस को कम रख लें, आप गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज़ में रहें, आप मन में खुद को बोलें कि भाई अगर मेरे मन का नहीं हो रहा ना तो डिवाइन के मन का हो रहा है, और डिवाइन के मन का तो सबसे अच्छा होता है, तो it's fine whatever it is. मैं सरेंडर मोड में हूँ, मैं फेथ यूनिवर्स पे रखता हुआ आगे बढ़ रहा हूँ। अगर हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ तो उससे भी अच्छा है। तो यकीन मानिए ये वीक आपका अच्छा जाएगा। लेकिन अगर आप इमोशनली बहुत सेंसिटिव हो गए, सामने वाले ने कुछ ज़रा सा कह दिया और आपने अपने माइंड में उसको बहुत बड़ा बना लिया और उसको 200 बारी अपने मन में रिपीट किया, तो यस आप हर्ट होंगे। बट अगर सामने वाले ने कुछ कहा, आपने बोला भाई उसका कर्मा, उसकी लाइफ, उसने मुझे बोला, मैं नहीं ले रहा इस चीज़ को, you know मैं नहीं इस चीज़ को अपने माइंड में बहुत बड़ा बना रहा, तो ये वीक आपका ठीक जाएगा। तो कहने का मतलब ये है इमोशनली स्ट्रांग रखें, बहुत सेंसिटिव ना हो, बहुत ज़्यादा अटैचमेंट किसी भी इंसान, सिचुएशन, चीज़ से ना रखें। कितनी बारी हम अपने आउटकम से, अपने गोल से बहुत अटैच हो जाते हैं और बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस ना रखें। सिर्फ इन चीज़ों को फॉलो कर लें, ये वीक मैं आपको बता रही हूँ अच्छा जाएगा। लेकिन अगर इन चीज़ों को आपने नहीं फॉलो किया तो फिर आप हर्ट हो सकते हैं, थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। और देखिए उस सिनेरियो में भी सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है, आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है। नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा, फिर देखेंगे कि क्या होगा। लेकिन यस इस वीक इस तरीके की एनर्जीज रहेंगी। पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द स्टार का कार्ड है। Star is a very very positive card. In fact star का कार्ड पॉजिटिविटी को ही रिप्रेजेंट करता है, कहीं you know clarity भी मिलने की बात करता है, क्योंकि आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है तो बहुत सारे एक्वेरियस के लिए हो सकता है क्लैरिटी मिल रही है लेकिन आप फिर भी क्लियर नहीं हो रहे हैं, डायरेक्शन दिख रही है फिर भी आप डायरेक्शनलेस फील कर रहे हैं। अब देखिए अगेन यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपका स्टेट ऑफ माइंड रिस्पॉन्सिबल रहता हुआ दिख रहा है, because again star is a very positive card. और स्टार का कार्ड ये भी कहता है कि पीछे उम्मीद खोई तो उम्मीद आपकी जागती हुई दिख रही है, लेकिन उम्मीद जाग रही है, लेकिन हो सकता है पास्ट में एक्सपीरियंसेस ऐसे हो गए कि वो जागने के बाद भी आपको वो चीज़ सिंक इन नहीं हो रही है, आप उस चीज़ को you know positively ले ही नहीं पा रहे हैं। यस, ये भी हो सकता है। तो थोड़ा सा फेथ रखें अपनी गट फीलिंग पे, अपनी इंट्यूशन पे। अगर आपको चीज़ें अच्छी दिख रही हैं, आपको बेटर दिख रही हैं अपने पर्सनल फ्रंट में, तो उनको डाउट ना करें, क्योंकि कितनी बारी होता है हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस अच्छे नहीं होते हैं और हम इतना एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आ जाते हैं कि जब चीज़ें अच्छी हो रही होती हैं ना, हम उनको ट्रस्ट ही नहीं कर पाते, हम उनको you know उस फ्रेम ऑफ माइंड में देख ही नहीं पाते। अभी रिसेंटली you know मैं एक बहुत प्यारी सी बच्ची की रीडिंग कर रही थी, तो उसका पास्ट जो साल था you know बहुत ही गंदा गया था। तो जब मैंने उसका Horoscope देखा, मैंने उसको बोला कि पास्ट साल अच्छा नहीं गया आपका, लेकिन आगे बड़ा अच्छा आ रहा है। तो वो रो पड़ी और वो इतनी बुरी तरीके से रोई, बोली कि आपको लगता है कि मेरे को ऐसा अच्छा हो सकता है मेरी लाइफ में क्या, you know and I was so you know touched by it कि कैसे होता है ना कि एक एक्सपीरियंस हमारी लाइफ में ख़राब हुआ और उसको लेकर हमने अब ये मान लिया कि हमारे साथ कभी अच्छा ही नहीं हो सकता। तो इस तरीके की एक एनर्जी रह सकती है। तो मैं आपको यही बोलूँगी कि पर्सनल फ्रंट अच्छा है, अच्छी चीज़ें हो रही हैं, बट शायद आप नहीं देख पा रहे हैं, फॉर what ever reason आपको सिंक इन नहीं हो रही है, तो जस्ट हैव फेथ। और Astrology से आप लोगों के लिए है द मून का कार्ड। इसके हिसाब से आप लोगों के लिए वाइट कलर लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द टॉवर. टॉवर के कार्ड को देखकर नॉर्मली लोग बड़ा डर जाते हैं, लेकिन वीकली रीडिंग में टॉवर के कार्ड से डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीकली रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और ओवरऑल टॉवर के हिसाब से आपका प्रोफेशनल फ्रंट देखें तो हो सकता है किसी चीज़ को लेकर एक फ्रस्ट्रेशन, एक गुस्सा, एक एंगर आप महसूस कर रहे हैं और इसी गुस्से में आप किसी को बहुत ज़्यादा कुछ गलत बोल दें या आप किसी को बहुत ज़्यादा गुस्सा कर दें या फिर आपका गंदा वाला आर्ग्यूमेंट किसी के साथ हो जाए। तो इन चीज़ों की अवेयरनेस रख के आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। लेकिन यस, इन सब चीज़ों की पॉसिबिलिटी है। अगेन, किसी से गंदी वाली लड़ाई हो सकती है, आर्ग्यूमेंट हो सकता है, आपको बहुत किसी चीज़ पे गुस्सा आ रहा है, फ्रस्ट्रेशन हो रही है। एंड यस, टॉवर का कार्ड कहीं एक्सीडेंट भी होने की बात करता है। अब मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही हूँ कि सब पाइसेस का एक्सीडेंट हो जाएगा, प्लीज़ मतलब इस चीज़ को ऐसे ना लें, बट एक पॉसिबिलिटी होती है। जैसे कार्ड होता है ना, वो बहुत कुछ रिप्रेजेंट करता है। तो ऐसे में सिर्फ आप सेफ ड्राइव करते हैं, वैसे हमें हमेशा ही करना चाहिए, लेकिन ड्राइव करते हुए ख्याल रखें। मतलब आप ना चीज़ों को फॉर ग्रांटेड या कैजुअल ना लें, थोड़ा सा सेफ सिक्योर होके चलें। और दूसरी बात देखिए, टॉवर किसी चीज़ के टूटने की भी बात करता है, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, क्योंकि वीकली रीडिंग में बहुत बड़ी, बहुत बड़ी चीज़ नहीं होगी, बट येस किसी के साथ देखिए जब हमारा आर्ग्यूमेंट होता है तो उस टाइम पे कहीं वो कनेक्शन टूटता है। मैं ये नहीं कहूँगी कि रिलेशनशिप ख़त्म हो रहा है, बट उस टाइम पे उनके साथ वो कनेक्शन टूटा, या फिर टॉवर गुरूर ईगो भी टूटने की बात करता है। तो अगेन अगर आप हम्बल रहते हैं, अगर आप सिंप्लिसिटी के साथ चीज़ों को डील करते हैं, आप किसी भी चीज़ को लेकर ईगो नहीं रखते हैं, गुरूर नहीं रखते हैं, तो ये भी ठीक जाएगा। लेकिन अगर इस तरीके की एनर्जीज रहीं तो फिर परेशान होंगे। एंड यस, बहुत कुछ खास आप इस वीक से नहीं एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बहुत उम्मीदें इस वीक से ना रखें। और जितना आप अपने आप को काम रखते हैं, यानी कि अपने मन को शांत रखते हैं, पीस मेंटेन करने पे फोकस करते हैं, हम्बल और ग्राउंडेड रहते हैं, उतना इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, तो देखिए बहुत ही बेहतरीन कार्ड है। ये कार्ड हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है, loved ones, close ones, family members के साथ ज़्यादा कनेक्ट करने की, ज़्यादा टाइम स्पेंड करने की बात करता है। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि हैप्पीनेस का सोर्स आपकी फैमिली रहती हुई दिख रही है, आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस रहते हुए दिख रहे हैं। ये कार्ड ये भी कहता है कि कोई चीज़ कंप्लीट हो रही है, कोई फेज़ कंप्लीट हो रहा है और ये कंप्लीशन की वजह से एक हैप्पीनेस आ रही है, या आपके लव्ड वंस, आपके क्लोज वंस आपको सपोर्ट कर रहे हैं, उसकी वजह से हैप्पीनेस आ रही है, या फिर आप अपने लव्ड वंस के साथ कोई चीज़ सेलिब्रेट कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, उसकी वजह से हैप्पीनेस आ रही है। देखिए हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन ये कार्ड रिप्रेजेंट करता है, लेकिन सबके लिए रीज़न डिफर करेगा। ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो loved one, close ones, eating, drinking, merry making, celebration, किसी काम को करके जो सेटिस्फेक्शन होती है, ये रीज़न ज़्यादा हैप्पीनेस के रहते हुए दिख रहे हैं। All in all personal front बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।